प्रदेश सरकार द्वारा अक्टूबर महीने में जिला कांगड़ा फतेहपुर क्षेत्र में स्थापित किए गए तीन धान खरीद केंद्रों के माध्यम से फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया अब तक तिरपन हजार क्विंटल धान की खरीद किसानों से कर चुकी है। इसके एवज में किसानों को ग्यारह दशमलव पचास करोड़ रुपए की राशि का भुगतान भी कर दिया गया है। वहीं किसानों की डिमांड पर जिला प्रशासन ने प्रदेश सरकार से धान खरीद का समय बढ़ाने का आग्रह किया है।
फतेहपुर, रियाली व त्योड़ धान खरीद केंद्रों के माध्यम से तिरपन हजार क्विंटल धान की खरीद करके एफ सी आई ने ग्यारह दशमलव पचास करोड़ का भुगतान किया है। रियाली धान खरीद केंद्र को बंद कर दिया गया है। वहीं किसानों की मांग के अनुसार धान खरीद के समय को बढ़ाने का आग्रह किया है। अक्टूबर महीने के प्रथम सप्ताह में किसानों की समस्याओं को देखते हुए सरकार ने फतेहपुर, रियाली और त्योड़ में तीन धान खरीद केंद्र खोलने की अधिसूचना जारी की थी, जिस पर किसानों को घर द्वार पर धान खरीद की सुविधा उपलब्ध हुई थी, जिसका किसानों ने लाभ उठाया। लेकिन पंद्रह नवंबर के करीब सरकार द्वारा रियाली स्थित धान खरीद केंद्र को बंद कर दिया गया है। वहीं सरकार की ओर से धान खरीद का समय तीस नवंबर तक निर्धारित किया गया है, जबकि अभी भी कई किसानों द्वारा धान बेचा जाना शेष है। ऐसे में किसानों ने जिला प्रशासन के समक्ष मामला उठाया था, जिस पर जिला प्रशासन ने सरकार को भी धान खरीद के समय में वृद्धि करने का आग्रह किया है। k channel के लिए धर्मशाला से शिवांशु शुक्ला की रिपोर्ट।